नमस्ते दोस्तों अडिस बल्ड में आपका स्वागत श्वात्य समंदी चर्चा में होमेपेटिक की एक बहुत अच्छी दवा उसका नाम है सापालमेटो सापालमेटो का मदर टिंचरी अधिक काम आता है और ये रोज काम आने वाली दवाओं में से एक है और इसके अधिक काम आता है सापालमेटो मदर टिंचरी पंद्रा पंद्रा बून दिन में आदे कप आने से तेन या चार बार ये खास करके जैसे मेरी उम्र है या इस तरह अधेर आवस्ता के अंदर प्रोस्टेट की ग्रंती पर कोई न कोई प्रोब्लम होती है तो ये सापालमेटो ये प्रोस्टेट की ग्रंती के ओपर इसकी विशेस किरिया होती है और उसको ये दूरस्त करती है पौरुष ग्रंती पर जो भी तकलीफ होती है उसको ये ठीक करती है पुर्ष ग्रंती का अंदर कोई तकलीफ होना या बढ़ जाना तो बार-बार पेसाब वो भी दर्द के साथ मुत्रा से प्रदा यानि पेसाब में हैसा लगता कि भी गरम आ रहा है रात में बार-बार पेसाब आने की वज़े से नेन ना आने पर इससे विशेश फाइदा होती है अक्सर ये बहुत मेरे पास ऐसे वाड़ से बाते हैं कि हमको पूरी रात पेसाब होने की वज़े से नेन नहीं आती तो उनके लिए सापाल मेटो एक पेटेंट दवा है इससे विशेश ही फाइदा होगा एक मैंना ले सकते हैं ये प्रोस्टेट ग्लेंड्स की वरद्धी को रोकता है आप ओप्रेशन से बच जाएंगे प्रोस्टेट ग्लेंड्स की वरद्धी को रोकता है इसके बड़े आकार को छोटा करके और निरोग करता है प्रोस्टेट ग्लेंड्स को इसके अलावा धातू दोर बल्ले धातू समंदी कोई भी रोग सरीर से वीरिय का नास होना अस्तमेतुन की वज़े से नास होना अथ्वा जिनका वीरिय पतला पड़ना तो धातू की कोई भी प्रोब्लम हो उसको ये ठीक करती है उसके साथ ये लेक्षन भी रहता है कि अंड कोस बड़ा हुआ रहता है तो अंड कोस बड़ा हुआ हो और सेक्स समंदी कोई भी प्रोब्लम हो सापाल मेटो मदटेंचर जरूर लीजिए एक दो मेना सब कुछ ठीक हो जाएगा और एक खास बाज जो है इस्तरी और पूरुत दोनों कोई नपून सकता हो न कोई-कोई इस्तरी को भी कोई उसकी इचाने होना वगएरा दोनों की शेक्च्यपर्ति अरुच्जी हो न दोनों की कामसक्ति का लोप हो न इसमें ये दवा काफी लाब प्रद रहती है ये दवार सापालमेटो प्रोस्टेट ग्रंथी के अलावा पूरुस और इस्तरी के सेक्स समंदी जो भी प्राबलम है उनको ये ठीक करती है इसका मदर टिंचर दो मैना तक जिनका दातू कमजोर है उनको परियोग करना चाहिए याद रखिए दातू दोरबल्ले के साथ जिनके अंड कोस भी बढ़ते हैं तो उसके लिए तो ये पेटेंट दवा है और वैसे भी अगर किसी को प्रोस्टेट की कोई तकलीफ है तो इस दवा को वो एक बार जरूर आजमाएं मदर टिंचर के रूप में दो माइना तक उसके बाद अपने चिके सकते रा करें दोस्तों आपको मैंने आज सापाल मेटों से परचित कराया इसका मूलर काम करता है हो सकता है इसकी पोटेंसी भी आती हो येकिन मदर टिंचर सबसे उच्छा काम करता है आप इसे काम में लीजिए लाव उठाईए वीडियो बादी ऑल करें से लाव झाल वीजित जाती हो येजिए इसका मूलर को मितलिए ऐसा ओश्राइए झालर इसका मूलर काम